नमस्कार, Bharat Express राजस्थान में आपका स्वागत है। मैं हूँ हरिशंकर कुमार। राजस्थान के नए मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा अब तक लोगों के लिए अनजान थे, लेकिन अब उनका नाम सबकी जुबान पर आ चुका है। पार्टी का एक साधारण सा कार्यकर्ता जो पिछले तीन दशक से संगठन में सक्रिय था, वो अचानक मुख्यमंत्री की कुर्सी तक पहुँच गया। यह उनकी तपस्या का परिणाम है। 20 साल पहले वर्ष 2003 में भजनलाल शर्मा ने राजस्थान सामाजिक न्याय मंच के बैनर तले नदवई से विधानसभा चुनाव लड़ा था। उन्होंने उनसठ सौ उनहत्तर वोट हासिल किए थे। बाद में भाजपा के संगठन में काम करने लगे। पद की लालसा छोड़कर वो संगठन में ईमानदारी से काम करने लगे। अब उन्हें 20 साल की तपस्या और धैर्य का बड़ा इनाम मिला है। गिरिराज महाराज की शरण में मिले जेपी नड्डा से भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा एक बार गोवर्धन जी में गिरिराज महाराज के दर्शन करने आए थे। उस दिन भजनलाल शर्मा उनसे पहली बार मिले। हालाँकि इससे पहले भी भजनलाल युवा मोर्चा में विभिन्न पदों पर रहकर काम करते रहे, लेकिन नड्डा से मिलने के बाद वो उन्होंने अपने आप में बदलाव किया। वो पार्टी में सक्रिय हुए और बिना किसी पद की लालसा किए उन्होंने काम करना शुरू किया। बाद में पार्टी के हर कार्यक्रम की रूपरेखा भजनलाल ही तय करने लगे। पार्टी का प्रदेशाध्यक्ष कोई भी हो, लेकिन बड़े कार्यक्रमों में किसका भाषण होगा, कितनी देर होगा और मंच पर कौन-कौन बोलेगा, यह तय करने का काम भजनलाल शर्मा का ही था। अमूमन मंच का संचालन वो स्वयं करते थे। निष्ठावान और भरोसेमंद नेता की तलाश थी PM Modi को। विधानसभा चुनाव से पहले ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को राजस्थान में एक निष्ठावान, कर्मठ और भरोसेमंद नेता की तलाश थी। PM Modi ने अमित शाह और जेपी नड्डा को यह टास्क दिया था कि राजस्थान को एक ऐसे नेता की तलाश की जाए जो गुटबाजी और विवादों से बहुत दूर हों। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने संगठन के हर कार्यकर्ता का रिकॉर्ड चेक किया, संगठन के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं से फीडबैक लिया। कई नेताओं के नाम सामने आए, उनमें एक नाम भजनलाल शर्मा का भी था। पार्टी के शीर्ष नेतृत्व एक निष्ठावान, कर्मठ और विवादों से दूर रहने वाले नेताओं की सूची पहुँचा दी। मोदी ने मनन किया और लगा दी मुहर। PM Modi ने राजस्थान में संगठन के जुड़े हर पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं की सूची पर मनन किया। बाद में उन्होंने तय किया कि इन्हीं में से किसी एक को बड़ी जिम्मेदारी देनी है। विधानसभा चुनाव की प्रक्रिया शुरू हुई तो भजनलाल शर्मा ने भी भरतपुर सीट से टिकट मांगा। पार्टी ने उन्हें भरतपुर के बजाय जयपुर की सांगानेर सीट से प्रत्याशी बनाया। भरतपुर सीट पार्टी के लिए काफी कठिन थी, क्योंकि पिछले कई चुनावों से वहाँ भाजपा के प्रत्याशी चुनाव जीत नहीं पा रहे थे। जयपुर की सांगानेर सीट भाजपा का गढ़ माना जाता है और यह सबसे सुरक्षित सीट मानी जाती है। भजन लाल को सांगानेर से प्रत्याशी बनाने के पीछे एक वजह यही थी कि पार्टी उन्हें आगे बढ़ाना चाहती थी। तीन राज्यों में चुनाव जीतने और मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री तय किए जाने के बाद जातीय समीकरण और अन्य फार्मूलों में फिट बैठने वाला एक ही नाम भजन लाल शर्मा। PM Modi ने बिना देर लगाए इस नाम पर मुहर लगा दी। सारे कयास फेल हो गए। सामने आया नया नाम। विधानसभा चुनाव में पूर्ण बहुमत हासिल करने के बाद राजस्थान में मुख्यमंत्री तय करने से पहले राजनीतिक गलियारों में कई नाम चले। पूर्व मुख्यमंत्री सहित कई सीनियर नेताओं के नाम पर चर्चाएं हुई, अलग-अलग कयास लगते रहे। बाद में यह कहा जाने लगा कि बीजेपी में कुछ भी हो सकता है, यहां चौंकाने वाला नाम सामने आ सकता है और हुआ भी यही। मंगलवार 12 दिसंबर की शाम 4 बजे तक किसी को आभास तक नहीं हुआ कि मुख्यमंत्री कौन होगा। शाम चार बजकर पंद्रह मिनट पर मुख्य पर्यवेक्षक राजनाथ सिंह ने पूर्व मुख्यमंत्री Vasundhara Raje को एक पर्ची दी। राजे ने वो पर्ची खोलकर पढ़ी तो उस पर भजन लाल शर्मा का नाम लिखा हुआ था। जैसे ही राजे ने भजन लाल शर्मा का नाम पुकारा तो बीजेपी मुख्यालय में सन्नाटा पसर गया। कुछ देर बाद राजनाथ सिंह बोले कि कोई और नाम हो तो बताएं, चूंकि यह नाम केंद्रीय नेतृत्व यानी PM Modi ने तय किया था, ऐसे में आपत्ति होने का सवाल ही नहीं था। सब विधायकों ने सहमति दी और भजन लाल शर्मा मुख्यमंत्री घोषित कर दिए गए। आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।